जय हिंद साथियों, आज शुरुआत करते हैं हम दैनिक जागरण न्यूज़पेपर का एनालिसिस करना। आज तारीख है 27 OCTOBER 2022 और आज का दिन है गुरुवार। तो हम विस्तृत विश्लेषण करने से पूर्व एक बार देख लेते कि आज हम किन खबरों को देखने वाले हैं। तो हम सबसे पहली खबर देखेंगे जी एस थ्री से, जिसमें conservation, environment, ecology and climate change से संबंधित खबर रहेगी हमारी, जिसमें हम ग्रीन हाउस गैसों को समझने का प्रयास करेंगे और इसी खबर को हम पेज नंबर 11 पर भी देखेंगे। पेज नंबर 11 पर दे रखा है, जिसमें हम देखने का प्रयास करेंगे ग्लोबल वार्मिंग क्या होता है, फिर हम ग्रीन हाउस गैसों को देखेंगे। यहीं पर हम आईपीसीसी को समझने का प्रयास करेंगे कि अंतर सरकारी समिति क्या है, उसको देखेंगे। फिर हम पर्टिकुलेट मैटर यानी पीएम को समझने का प्रयास करेंगे। फिर हम यूनिसेफ को देखेंगे कि यूनिसेफ क्या है, उसको समझने का प्रयास करेंगे। यहाँ पर हम भारत के एनडीसी यानी जो नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन उसको समझने का प्रयास करेंगे। तो ये हमारी पहली खबर रहेगी। उसके बाद हम देखेंगे बेटी कपास से संबंधित खबर को, जिसमें हम समझने का प्रयास करेंगे कि जीएम सरसों किस तरह से भारत के लिए एक महत्वपूर्ण साबित हो सकती हैं, जिसमें हम देखेंगे कि जीएम क्या होता है यानी जेनेटिकली मॉडिफाइड जो फसलें होती हैं वो क्या होती हैं। फिर हम बीटी कॉटन के बारे में समझने का प्रयास करेंगे और हाल ही में जो जीएम सरसों की खेती का रास्ता साफ हुआ है तो देखेंगे कि कौन सी जीएम सरसों खेती को अभी हाल ही में जो लॉन्च किया गया है उसको देखने का प्रयास करेंगे हम, और इसके क्या मायने हैं भारत के लिए उसको भी देखेंगे हम। फिर हम चीन के मैप का एनालिसिस कर लेंगे और देख लेंगे कि चर्चा में क्यों बना हुआ है। फिर हम नाविक के बारे में देखेंगे कि क्या है भारत का जो नाविक, उसको देखने का प्रयास करेंगे कि चर्चा में क्यों बना हुआ है उसको भी देखेंगे। और ये G S three science and tech से संबंधित खबर रहेगी हमारी। कानून बनाने में सर्वोच्च अधिकार प्राप्त है संसद को, तो इसे आप स्वयं पढ़ने का प्रयास कीजिएगा। ये जी एस टू राज्य व्यवस्था से संबंधित है और इसे आप स्वयं पढ़ने का प्रयास कीजिएगा कि किस तरह से जो सुप्रीम कोर्ट या माफ माफ कीजिए जो सर्वोच्च अधिकार है कानून बनाना वो संसद के पास है, तो इसे आप देखिए और देखने का प्रयास कीजिए कि चर्चा में क्यों बनी हुई है। फिर उसके बाद हम देखेंगे कि फिलीपींस में भूकंप आया तो भूकंप आने के कारणों को देखने का प्रयास करेंगे। वहाँ पर हम टेक्टोनिक प्लेट से उनको समझने का प्रयास करेंगे जो भूकंप के कारण है। फिर हमारी खबर रहेगी मॉडर्न हिस्ट्री से संबंधित, जिसमें हम फ्रीडम स्ट्रगल से संबंधित जो व्यक्तित्व है उनको समझने का प्रयास करेंगे। यहाँ पर हम जतीन्द्र नाथ दास को समझने का प्रयास करेंगे कि उन्होंने किस तरह से भारत की आज़ादी में अपना योगदान दिया था। फिर हम नाविक को समझने का प्रयास करेंगे कि नाविक क्या है। फिर हम चाइना के मैप का एनालिसिस करेंगे। फिर हम देखेंगे हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन क्या है। फिर उसके बाद देखेंगे असहयोग आंदोलन क्या है, जिसमें जतीन्द्र नाथ दास ने अपना योगदान दिया था। फिर हम फिलीपींस की मैप को देखेंगे। फिर फिलीपींस की मैप के देखने के बाद हम टेक्टोनिक प्लेट्स उनको समझने का प्रयास करेंगे। यहीं पर हम फिलीपींस को देखेंगे कि वहाँ पर भूकंप क्यों आया हुआ है। फिर हम मूवमेंट को देखेंगे, जो प्लेट्स है उनकी मूवमेंट को समझने का प्रयास करेंगे। फिर देखेंगे कि कन्वर्जेंट बाउंड्री क्या होती है, उसको समझने का प्रयास करेंगे। फिर डाइवर्जेंट बाउंड्री क्या होती है उसको समझने का प्रयास करेंगे हम। तो आप इमेज में देखकर भी समझ सकते हैं डाइवर्जेंट और कन्वर्जेंट बाउंड्री को, लेकिन आप और अच्छे से समझ लेंगे इनको।
फिर हम देखेंगे कि जीएम फसलें क्या होती हैं, उनसे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातों को देखेंगे। फिर बीटी कपास को देखने का प्रयास करेंगे। फिर हम देखेंगे जो डी एम एच इलेवन सरसों बनाई गई उसके बारे में देख लेंगे। फिर हम देख लेंगे कि भारत में किस तरह से जीएम फसलों को अनुमोदन की जो प्रक्रिया रहती है वो क्या है उसको देखने के। फिर हम बीटी कॉटन के कपास की इमेज को देखेंगे। फिर बीटी कॉटन के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बात को देख लेंगे हम। फिर सरसों को देख लेंगे जो हाल ही में मॉडिफाइड करके बनाया गया है। फिर आप जो यहीं पर हम हिंदी में बात करेंगे उसको आप अंग्रेजी में पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं यहाँ पर। उसके बाद हम देखेंगे क्लाइमेट चेंज से संबंधित खबर को, तो कुछ इमेज के थ्रू समझेंगे सबसे पहले। फिर हम देखेंगे ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या होता है, तो यहीं पर हम देखेंगे कि जो ग्रीन हाउस गैसेस है वो कौन सी है और कहाँ से उनका जो सोर्स है वो कहाँ पर अवस्थित है उसको देखेंगे। फिर उसी को एक अन्य इमेज से समझने का प्रयास करेंगे, उसके सोर्सेस को समझेंगे। फिर देखेंगे कि जो ग्लोबल वार्मिंग है वो किस तरह से कार्य करता है उसको समझने का प्रयास करेंगे। यानी यहाँ पर हम ग्रीन हाउस गैसेस को लिंक करने का प्रयास करेंगे वापस। फिर हम देखेंगे पर्टिकुलेट मैटर के बारे में, उसको साइज से समझने का प्रयास करेंगे उनकी साइजों को। फिर देखेंगे कि उसके सोर्स कहाँ से कहाँ से आता है पर्टिकुलेट मैटर, उसको समझने का प्रयास करेंगे। फिर उसी को एक अन्य इमेज से समझने का प्रयास करेंगे हम। फिर हम देखेंगे कि जो ग्लोबल वार्मिंग है उसको उसके इंडिकेटर क्या है तो उसको समझने का प्रयास करेंगे। उसी को एक हम फाइल से समझने का प्रयास करेंगे किस तरह से जो ग्लेशियर है वो पिघलने लगते हैं, यानी जो ग्लेशियर की जो साइज है, जो मोटाई है वो धीरे धीरे कम होने लग जाती है, टेम्परेचर ओवर लैंड वो बढ़ने लग जाता है, तो इनको समझने का प्रयास करेंगे हम। फिर कुछ एक फाइल से समझने का प्रयास करेंगे 1750 की और 21वीं सेंचुरी की जो स्थिति है ग्लोबल वार्मिंग की उसको समझेंगे। फिर उसको देखेंगे कि ग्लोबल वार्मिंग की उसको एक इफेक्ट को समझ लेंगे हम कि किस तरह से उसका बायोडाइवर्सिटी पर आने वाले समय में प्रभाव पड़ेगा। फिर उसके अलावा हम देखेंगे कि ग्लोबल एवरेज सरफेस टेम्परेचर किस तरह से बढ़ता जा रहा है 1850 से 2020 तक समझने का प्रयास करेंगे। फिर इसी को हम एक अन्य इमेज में कार्बन डाइऑक्साइड के कंसंट्रेशन से जोड़ने का प्रयास करेंगे हम। फिर उसी को हम देखेंगे एक अन्य इमेज से कि ग्लोबल टेम्परेचर किस तरह से बढ़ता जा रहा है। फिर कार्बन डाइऑक्साइड यानी फिर हम ग्रीन हाउस गैसेस को लिंक कर लेंगे इसके साथ। फिर हम देखेंगे जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी जो पैनल है यानी जिसे हम आईपीसीसी कहते हैं उसको देखेंगे कि वो क्या है। फिर उसके हम महत्वपूर्ण जानकारी को देख लेंगे उससे संबंधित। फिर हम देखेंगे एनडीसी को देखने का प्रयास करेंगे कि एनडीसी क्या है। फिर भारत का एनडीसी को देखेंगे और पुराना एनडीसी से जो नया एनडीसी उसमें क्या परिवर्तन आया उसको देख लेंगे। फिर हम यूनिसेफ के बारे में देख लेंगे कि यूनिसेफ क्या है, चर्चा में क्यों बनी हुई है। कॉप ट्वेंटी सेवन के बारे में देख लेंगे कहाँ पर आयोजित होने वाला है, जिस जगह आयोजित होने वाला है उसकी लोकेशन को देख लेंगे कि कहाँ पर अवस्थित है। फिर हम मिस्र के मैप को देखेंगे उससे किस देश के साथ उसकी सीमा लग रही है। फिर हम उसके जो फिजिकल मैप है उसको एनालिसिस कर लेंगे। तो ये आज हमारे चर्चा के विषय रहेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं हमारी पहली खबर से।
तो ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में तिरालीस प्रतिशत कटौती जरूरी। तो जिंदा रहना है तो हमें जिनकी जीने के ढर्रे को बदलना होगा। ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में कटौती करनी होगी। अगर तापमान में वृद्धि को पूर्व औद्योगिक काल के स्तर से 1.5 डिग्री सेल्सियस से अधिक तक सीमित करना है तो हमें उत्सर्जन में तिरालीस प्रतिशत तक की कटौती करनी होगी। अगर ऐसा करने से चूक गए तो कई शहरों का शहरों का अस्तित्व खतरे में पड़ जाएगा। अब इसी खबर को हम पेज नंबर 11 से लिंक करते हैं क्योंकि वहां पर भी ये पूरी खबर दी हुई है। तापमान वृद्धि को 1.5 डिग्री सेल्सियस तक रोकने के लिए उत्सर्जन में तिरालीस प्रतिशत कटौती जरूरी। तो मिस्र के शर्म अल शेख में कॉप 27 शिखर सम्मेलन से पहले संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट में सामने आई भयावह तस्वीर। तो अभी देखेंगे कि जो रिपोर्ट आई उसमें किन बातों का जिक्र किया गया है। वर्ष 2030 तक वैश्विक ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में 2010 के स्तर की तुलना में होगी 10.6 प्रतिशत की वृद्धि। पर्याप्त उपाय नहीं किए गए तो 2100 तक 2.5 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ जाएगा धरती का तापमान। तो ये कुछ बातें थी उसकी महत्वपूर्ण बिंदु को। अब हम इस रिपोर्ट को देखते हैं विस्तृत रूप से। अगर ऐसा करने से चूके तो तापमान में 1.5 डिग्री सेल्सियस ज़्यादा की वृद्धि हुई तो असमय अकाल, सूखा, बाढ़ और जंगल में आग की घटना का सामना करना पड़ेगा। समुद्र का तापमान बढ़ेगा और कई शहरों का अस्तित्व खतरे में पड़ जाएगा। जैसा हमने अभी पेज नंबर वन पर देखा था कि किस तरह से जो टेम्परेचर है वो बढ़ता जा रहा है, पूर्व औद्योगिक काल के स्तर से 1.5 डिग्री सेल्सियस तक अगर उसे सीमित न रखा गया तो उसके क्या परिणाम हो सकते तो वो दिखाया गया है। और उसके लिए क्या करना चाहिए तो उत्सर्जन में तिरालीस प्रतिशत तक की कटौती करनी होगी अगर हमें 1.5 डिग्री सेल्सियस तक सीमित रखना है तो। संयुक्त राष्ट्र की अंतर सरकारी समिति या जिसे हम आईपीसीसी की रिपोर्ट के अनुसार अगर सभी देश जलवायु परिवर्तन से संबंधित अपनी प्रतिबद्धताओं को पूरा करते हैं तब भी वैश्विक ग्रीन हाउस गैस या जिसे हम ग्लोबल ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में 2010 के स्तर की तुलना में 2030 तक 10.6 प्रतिशत की वृद्धि होगी। संयुक्त राष्ट्र एजेंसी की रिपोर्ट में यह भयावह तस्वीर ऐसे समय सामने आई है जबकि 6 नवंबर से मिस्र के शर्म अल शेख में कॉप 26 जिसे कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 27 जलवायु शिखर सम्मेलन होने जा रहा है। इसमें जमा होने वाले दुनिया भर के नेता विचार करेंगे कि किस तरह धरती के तापमान को बढ़ने से रोका जाए ताकि पृथ्वी आग का गोला नहीं बन पाए। आईपीसीसी के अनुसार 1850 से 1900 की अवधि को पूर्व औद्योगिक वर्ष के रूप में रेखांकित किया गया, यानी कितने साल का डिफरेंस हो गया तो 50 साल का हो गया, और इसे बढ़ते औसत वैश्विक तापमान की तुलना के आधार के रूप में भी लिया जाता है।
जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र के कार्यकारी सचिव ने कहा कि ग्लासगो यानी जो पहले कॉप 26 हुआ था तो कहाँ होता? तो इंग्लैंड में हुआ था, यानी माफ कीजिए ग्रेट ब्रिटेन के जो स्कॉटलैंड वाले क्षेत्र हैं वहाँ पर जो ग्लासगो शहर है उसमें हुआ था। तो पिछले शिखर सम्मेलन में सभी देशों ने जलवायु परिवर्तन संबंधी अपनी योजनाओं को मजबूत करने की प्रतिबद्धता जताई थी, लेकिन सच्चाई यह है कि भारत, इंडोनेशिया, बोलिविया और युगांडा समेत मात्र 24 देशों ने ही अपनी नवीन योजना सौंपी थी। तो यहाँ पर किसकी बात की गई है? तो नेशनल डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन की बात की गई, तो उसे भी हम देखेंगे। इन देशों ने 2030 तक उत्सर्जन में इकतीस दशमलव एट नाइन प्रतिशत तक कटौती करने का भरोसा दिया है। वैश्विक स्तर पर अगर उत्सर्जन कटौती के लिए पर्याप्त उपाय नहीं किए गए तो वर्ष 2100 तक तापमान में 2.5 डिग्री सेल्सियस तक की वृद्धि हो सकती है और ऐसा हुआ तो विनाशकारी परिणामों का अंदाजा भी नहीं लगा जा सकता। हालांकि उन्होंने कहा कि उत्सर्जन में 10.6 प्रतिशत की वृद्धि सुधार को दर्शाता है। पिछले साल संयुक्त राष्ट्र के आकलन में यह वृद्धि 13.7 प्रतिशत पाई गई थी। अब इसी पर हम देखते हैं कि जो यूनिसेफ है उसने क्या कहा है, तो 2050 तक दुनिया का लगभग हर बच्चा लू की चपेट में आएगा। यूनिसेफ तो यूनिसेफ ने एक रिपोर्ट पे कहा कि 2050 तक दुनिया का हर बच्चा लू की चपेट में होगा। मौजूदा समय में छप्पन करोड़ बच्चे कभी न कभी अत्यधिक गर्मी की चपेट में आते हैं। 2050 तक धरती का लगभग हर बच्चा भीषण लू से प्रभावित होगा। यूनिसेफ के अनुसार उत्तरी क्षेत्रों में बच्चों को भीषण गर्मी का सामना करना पड़ेगा, जबकि अफ्रीका, एशिया के सभी बच्चों में से लगभग आधे बच्चे अत्यधिक उच्च तापमान में रहने रह समय में रहने को विवश हो जाएंगे। तो ये यूनिसेफ की बात, यूनिसेफ ने अपनी जो रिपोर्ट है उसमें बात कही है। अब भारत को देखते हैं इससे संबंधित में, भारत में दो दशक में पचपन प्रतिशत बड़ी गर्मी से होने वाली मौतें, तो ये हमारे लिए एक चिंता का विषय भी है कि भारत में खराब हवा और बढ़ती गर्मी मौत का कारण बनती जा रही है। बीते दो दशक यानी 2000 से 2004 से लगभग 2017 और 2021 के दौरान गर्मी के चलते होने वाली मौतों में पचपन प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। लेसेंट काउंट डाउन की नवीनतम रिपोर्ट में जानकारी सामने आई है। ऐसा नहीं है कि इन मौतों को रोका नहीं जा सकता, लेकिन इसके लिए हवा की गुणवत्ता में सुधार करना होगा। रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2020 में देश में पारंपरिक ईंधन, जैसे जीवाश्म ईंधन भी कहते हैं, कि जलने से हवा में फैलने वाले पार्टिकुलेट मैटर के संपर्क में आकर तीन लाख तीस हजार से अधिक लोगों की मौत हुई है। अब पार्टिकुलेट मैटर की बात की जाए तो ये क्या है, तो पृथ्वी के वायुमंडल में उपस्थित ठोस या तरल बूंदें होती हैं जो इतनी छोटी होती हैं कि सांस के अंदर, सांस के साथ अंदर जा सकती हैं और गंभीर स्वास्थ्य समस्या पैदा कर सकती हैं। रिपोर्ट में कहा गया कि सरकारें और कंपनियां उन रणनीतियों का पालन करना जारी रख जारी रखे हैं जो मौजूदा और भावी पीढ़ियों के लोगों के स्वास्थ्य और अस्तित्व के लिए खतरा पैदा करती हैं। तो अब यहाँ पर हम देखते हैं कि जो ये खबर थी, अब इनमें किन किन चीज़ों की बात की गई, तो ये तो हमने देख लिया कि चर्चा में क्यों बनी हुई है। तो यहाँ पर एक बात की है, आईपीसीसी की बात की है, दूसरा एक ग्लोबल वार्मिंग की बात की यानी टेम्परेचर की बात की है, कॉप ट्वेंटी सेवन की बात की, मिश्र की बात की है, पार्टिकुलेट मैटर की बात की है, दूसरा यूनिसेफ की बात की है, एनडीसी की बात की है। तो इन सबको देखते हैं हम कि ये क्या है। तो इस इमेज से आप देखिए कि यहाँ पर एक दो दृश्य को दिखाया गया है, एक ग्रीन को दिखाया गया नहीं यानी जो हरित वातावरण को दिखाया गया, एक दूसरा दृश्य जहाँ आज हम वर्तमान में जीते हैं। तो आप देखिए कि ये आज हमारा दिखाया गया है कि आज हमारी किस तरह से हम आज ऊंची ऊंची बिल्डिंगों में रहते हैं और किस तरह से हमने जो कचरा है वो फैला रखा है। और उससे आप वातावरण को देखिए तो यहाँ पर पेड़ पौधे हैं उनको हमने नष्ट कर दिया है एक तरह से। तो आप खुद अंदाज़ा लगा पा रहे होंगे कि आप कौन से दृश्य में या कौन से जो स्थिति वहाँ पर रहना पसंद करेंगे और क्यों रहना पसंद करेंगे। तो इसे आप अंदाज़ा लगाइए कि आप यहाँ पर रहना पसंद करेंगे तो क्यों और यहाँ पर रहना पसंद करेंगे तो क्यों, और अगर नहीं रहना पसंद करेंगे तो उसके भी कारण दीजिए कि क्यों यहाँ पर आप रहना पसंद नहीं करेंगे। अब हम देखते हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट, क्योंकि जब हम ग्लोबल वार्मिंग की बात करते हैं तो ग्रीन हाउस इफेक्ट को भी कहीं ना कहीं हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते, क्योंकि जब हम ग्रीन हाउस गैसों की बात करते हैं तब ग्रीन हाउस इफेक्ट का भी कहीं ना कहीं जिक्र आता है। तो पहले आप ग्रीन हाउस गैसेस को देखिए तो यहाँ पर दिखाया गया है कि human activities release green house gases. तो यहाँ पर दिखाया गया सी एफ सी यानी जिसे हम क्लोरो फ्लोरोकार्बन कहते हैं, हेलो अल्काइंस। तो ये कहाँ से निकलते हैं, तो इनका सोर्स दिखाया गया है कि एक रेफ्रिजरेटर से, एक एरोसेल से कौन निकलता है, तो सी एफ सी और हेलो अल्काइंस। उसके बाद मीथेन की बात की जाए तो मीथेन कहाँ से निकलती है, तो कैटल से और फर्टिलाइजर से। दूसरा है कार्बन डाइऑक्साइड की बात की जाए तो कहाँ से निकलती है, तो ऑयल से एंड कोयल से यानी कोयला जलाने से। दूसरा है नाइट्रस ऑक्साइड, तो कहाँ से निकलती है, तो गैसोलीन से और एग्रीकल्चर से निकलती है। तो ये ग्रीन हाउस गैसेस हो गई और इनके सोर्स को बता दिया कि कहाँ से निकलती है। तो अब आप इस इमेज को देखिए तो ये एक इमेज दिखाया गया हमारी पृथ्वी का, तो उसमें देखिए ये एटमोसफेयर हो गया। अब जब एटमोसफेयर है तो एटमोसफेयर के नीचे आप देखिए तो ये ग्रीन हाउस गैसेस हो गई। अब ये ग्रीन हाउस गैसेस कौन सी हो गई, तो इनमें मीथेन हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गई है, नाइट्रस ऑक्साइड हो गई है, उसके अलावा C F C halo alkynes हो गए। अब आप देखिए कि सूर्य हो गया। अब सूर्य से आप देखिए कि रोशनी आ रही है, यानी जिसे हम sunlight reflected by the surface, तो ये सनलाइट आ रही है, तो सनलाइट आ रही है पृथ्वी के अंदर। अब ये एटमोसफेयर और ग्रीन हाउस गैसेस को पार करते हुए कहाँ तक आ रही है, तो ये धरती पर आ रही है। धरती पर किसके लिए उपयोगी, तो पेड़ पौधे, जीव जंतु सभी के लिए उपयोगी है। अब आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर दिखाया गया है कि sunlight absorb absorb at surface. उसके अलावा आप देखिए कि green house gases trap the heat from the sun. तो आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर जब ग्रीन हाउस गैसेस है, अब यहाँ पर जैसे ही कुछ तो एब्जॉर्ब कर ली सनलाइट को किसने, सरफेस ने, और कुछ को क्या कर दिया, तो रिफ्लेक्ट कर दिया। तो यहाँ पर दिखाया हुआ है कि sunlight reflected by the surface. अब यहाँ पर देखिए तो कुछ सनलाइट है वो एटमोसफेयर से रिफ्लेक्टेड होकर वापस चली जाएगी कहाँ पर, तो यहाँ पर दिखाया गया कि sunlight reflected back to space by the atmosphere. अब यहाँ पर देखिए ग्रीन हाउस गैसेस से, अब जैसे ग्रीन हाउस गैसेस से पार करके आई सनलाइट, तो यहाँ से जैसे ये वापस रिफ्लेक्टेड हुई, लेकिन जैसे ग्रीन हाउस गैसेस से टकराई तो वापस जो धरती है उसके अंदर यानी जो एटमॉस्फेयर है हमारा उसके अंदर ट्रैप्ड हो गए। अब आप देखिए कि जैसे ये ऐसे निरंतर ये प्रक्रिया चलती रहेगी। और दूसरा है कि जो ग्रीन हाउस गैसेस है अगर उसकी मोटाई है या उसकी सांद्रता या कंसंट्रेशन है धीरे धीरे बढ़ता जाएगा, तो जितनी सनलाइट आ रही है अगर वो वापस नहीं जा पाई तो जो पृथ्वी का जो तापमान है वो संतुलन जो है उसका बिगड़ जाएगा। अगर उसका संतुलन बिगड़ता है और यहाँ पर जो टेम्परेचर है वो धीरे धीरे इंक्रीज होने लग जाता है, तो उसके असर को आप अंदाजा लगाइए कि अभी अभी जो हमने दशक देखा है कि इस दशक में भी किस तरह से हमने जो गर्मी का अनुभव किया है, तो आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर कहा गया है कि जो green house gases trap the heat from the sun, तो ये वही चीज़ कहना चाह रहा है कि यहाँ से सन तो आ गई यानी लाइट तो आ गई, लेकिन उसे वापस जाने का रास्ता नहीं दिया जा रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ ग्रीन हाउस गैसेस से वो टकरा कर वापस पृथ्वी के अंदर जा रही है। अब यहाँ पर इस इमेज को समझिए। अब यहाँ पर उसी चीज़ को बताया गया है कि जो जीएससी है वो कहाँ कहाँ से निकल रही है, तो आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि यहाँ पर परिवहन दिखाया गया है। तो परिवहन में जिस तरह से हम ऑयल का इस्तेमाल करते हैं, पेट्रोल डीजल, उसके जलने से जो गैसें निकलती है। उसके अलावा आप व्हीकल को देखिए, यहाँ पर इंडस्ट्री को देखिए, यहाँ पर एरोप्लेन को देखिए, यहाँ पर कैटल को देखिए, यहाँ पर एग्रीकल्चर को देखिए, तो यहाँ से जो गैसें निकल रही है वो दिखाई गई है यहाँ पर। अब उसी को एक अन्य इमेज से समझने का प्रयास कीजिए तो एक ग्रीन हाउस इफेक्ट दिखाया गया है कि यहाँ पर दिखाया गया कि जो G H C green house gases उनको दिखाया गया है कि human activities release green house gases. तो यहाँ पर दिखाया गया सी एफ सी और हेलो अल्काइन। तो यहाँ पर दिखाया गया कि सोर्स क्या है इनका, तो रेफ्रिजरेटर और एरोसोल हो गया, नाइट्रस ऑक्साइड का क्या हो गया तो गैसोलीन और एग्रीकल्चर क्षेत्र हो गया, मीथेन का कैटल और फर्टिलाइजर हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड का ऑयल एंड कोयल हो गया। तो आप यहाँ पर देखिए कार्बन डाइऑक्साइड के सोर्स में आप दिख रहे होंगे कि यहाँ पर इंडस्ट्री को दिखाया गया है, जहाँ पर जो कोयल है कोयले का इस्तेमाल कर रहे हैं बिजली बनाने के लिए, ऑयल का इस्तेमाल कर रहे हैं मशीन को चलाने के लिए। अब मीथेन को देखिए तो मीथेन में आपको पशु दिख रहे होंगे, यहाँ पर एग्रीकल्चर देखिए, खाद का इस्तेमाल किया जाता है खेतों में, उसको देखिए। अब यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर नाइट्रस ऑक्साइड का तो यहाँ पर व्हीकल को दिख रहा होगा आपको, गैसोलीन है, यहाँ पर आपको जो एरोप्लेन है वो दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर कुछ गाड़ियाँ वाहन चलते हुए दिखाई दे रहे होंगे। दूसरा सीएफसी को देखिए तो यहाँ पर आपको रेफ्रिजरेटर दिख रहा होगा और दूसरा कि एरोसोल दिख रहा होगा। तो ये सब जीएससी के सोर्स हो गए। अब यहाँ पर उसी चीज़ को समझाया गया, ये एटमोसफेयर हो गया और ये ग्रीन हाउस गैसेस हो गई। अब यहाँ पर सनलाइट से जो सन सन हो गया और सन से जो सनलाइट आ रही है वो कुछ तो यहाँ से रिफ्लेक्टेड हो जाती है एटमोसफेयर के द्वारा वापस स्पेस में, और दूसरा है कि कुछ सनलाइट पृथ्वी के अंदर इंटर करती है जो एटमोसफेयर को पार करती है तो कुछ एब्जॉर्ब कर ली जाती है किसके द्वारा, सरफेस के द्वारा, और कुछ जो सनलाइट रहती है वो रिफ्लेक्ट कर दी जाती है सरफेस के द्वारा तो वापस चली जाती है। लेकिन कुछ ऐसी रहती है जो सनलाइट रहती है जो ग्रीन हाउस गैसेस की वजह से वापस पृथ्वी है या जो सरफेस की तरफ वापस मूव कर दी जाती है। तो यहाँ पर दिखाया गया कि कुछ जो सनलाइट है वो रिफ्लेक्टेड हुई थी तो वो तो वापस एक एटमोसफेयर में चली गई, लेकिन कुछ जो जीएससी है उसकी वजह से वापस पृथ्वी के अंदर आ रही है। अब इससे क्या हो रहा है कि जो ग्रीन जो ये सनलाइट है अगर वापस इसी तरह से ट्रैप होती रहेगी पृथ्वी के अंदर तो एक तरह से ये पृथ्वी गर्म होने लग जाएगी। क्योंकि हम देखते हैं कि जैसे यूरोपियन कंट्रीज़ में जो ग्रीन हाउस जो इफेक्ट है उसका इस्तेमाल करके वो पौधों की वृद्धि करवाते हैं, तो वो क्या करते हैं, वो सीधी सी बात है कि जो कॉन्सेप्ट है उसी का यही है कि वो वहाँ पर जो प्रकाश है वो कम पहुँचता है। अब वो कम प्रकाश का इस्तेमाल किस तरह से ज़्यादा से ज़्यादा कर सके, तो उसके लिए वो ग्रीन हाउस यानी जो कांच के घर बनाते हैं और उसमें जो प्रकाश आता है उसको ट्रैप करते हैं और ट्रैप से पौधों की वृद्धि में उसका इस्तेमाल करते हैं। तो वही कॉन्सेप्ट है कि वो कांच घर को बनाई क्यों रहे हैं, ताकि उसको टेम्परेचर को बढ़ा सके। और वही कॉन्सेप्ट यहाँ पर भी लग रहा है कि ग्रीन हाउस गैसेस का। अब हम देखते हैं कि जो ग्लोबल वार्मिंग है वो किस तरह से वर्क करता है। अब इसी को हम ग्रीन हाउस गैसेस से जोड़कर देखेंगे। तो यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और नाइट्रस ऑक्साइड को दिखाया गया है। अब ये इनका सोर्स को दिखाया गया है कि सोर्स क्या है, तो burning of fossil fuel, coal है, ऑयल है, नेचुरल गैस है एंड अदर ह्यूमन एक्टिविटी जिसमें एग्रीकल्चर है, उसके अलावा आप देख सकते हैं पशुपालन है, इंडस्ट्रीज है, तो वो सब सोर्स हो गए। यहाँ पर वही चीज़ें दिखाई गई हैं। अब ग्लोबल वार्मिंग हो ही कैसे रहा है, तो ऊपर से सनलाइट आ रही है, अब उस सनलाइट को निकलने का अवसर नहीं मिल रहा है, यानी जितनी आ रही है उसमें से कुछ तो बाहर चली जाती है और कुछ वापस जो ये एटमोसफेयर है, जो जिसे हम ग्रीन हाउस गैस बोल रहे हैं, वो ट्रैप कर लेती है। तो इस वजह से जो टेम्परेचर किसका, पृथ्वी का, धीरे धीरे इंक्रीज होने लग जाता है और उसी तरह से हम बोल सकते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग की जो घटना है वो घटित हो रही है। तो यहाँ पे एक थर्मामीटर दिखाया गया है कि किस तरह से जो टेम्परेचर वो इंक्रीज होता जा रहा है। अब हम बात करते हैं पर्टिकुलेट मैटर की बात करते हैं, तो इसको साइज से देखिए, तो पर्टिकुलेट मैटर जिसकी हम 2.5 की बात करते हैं, तो इसका मतलब क्या है कि जो उसकी साइज है वो टू दशम दो दशमलव पाँच माइक्रोमीटर से छोटी होती है, तभी उसे हम बोलते हैं पर्टिकुलेट मैटर 2.5। अगर पर्टिकुलेट मैटर की साइज अगर 10 है, अगर 10 माइक्रोमीटर से नीचे है तो आप उसे हम बोलते हैं पर्टिकुलेट मैटर 10। तो आप साइज से समझने का प्रयास कीजिए कि पर्टिकुलेट मैटर 2.5 उसकी साइज कितनी छोटी है, पर्टिकुलेट मैटर 10 की साइज कितनी बड़ी है, तो उसे देखिए समझिए। अब इनके सोर्स की बात की जाए पर्टिकुलेट मैटर की, तो आप सोर्स को देखिए तो यहाँ पे आपको एग्रीकल्चर का दिखाया होगा दृश्य, यहाँ पर व्हीकल दिखाया होगा, ट्रांसपोर्टेशन को दिखाया गया, यहाँ पर बर्निंग दिखाया गया फॉसिल फ्यूल को। तो ये कुछ सोर्स हो गए direct source. Product of fossil combustion जैसे अमोनिया है, सोलवेंट है, अब ये रिएक्शन करके ये एक तरह से इनडायरेक्ट फॉर्मेशन करते हैं किसका, पार्टिकुलेट मैटर का। तो दो तरह से पार्टिकुलेट मैटर रिलीज होता है, एक डायरेक्ट सोर्स और एक इनडायरेक्ट सोर्स। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप डायरेक्ट और इनडायरेक्ट सोर्स को। अब इसी को एक इमेज से समझिए, तो आप देख पा रहे होंगे पर्टिकुलेट मैटर यहाँ पर दिखाया गया है कि जैसे प्लांट हो गया, व्हीकल हो गया, फार्म हो गया, नेचर हो गया। तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ से अब व्हीकल से क्या निकल रहा, तो नाइट्रस ऑक्साइड निकल रहा, फिर ये रिएक्शन करके अमोनिया बनाएगा यानी एच एन ओ थ्री बनाएगा। अब यहाँ पर देखिए इंडस्ट्री से ऑयल का बर्निंग की जा रही है जिसमें कोयल है, अब इनसे क्या निकलेगा, तो सल्फर डाइऑक्साइड निकलेगी। तो आप देख पा रहे होंगे कि इससे पर्टिकुलेट मैटर बनती है, जहाँ से जो भी अब जब से फार्म है तो वहाँ से अमोनिया निकल रहा, तो अमोनिया से जो अमोनियम आयन से निकलेंगे। तो आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ से किस तरह से जो पर्टिकुलर माफ़ कीजिए पीएम मैटर से वो रिलीज हो रहे हैं। तो यहाँ पर aluminium, cobalt, arsenic, nickel, magnesium, ferrous, sodium, aluminium, silicon, calcium, तो ये कुछ नेचुरल हो जाते हैं, कुछ मैन मेड हो जाते हैं। तो इस तरह से जो पीएम है वो रिलीज होते हैं और फिर हमारे स्वास्थ्य के लिए एक हानिकारक होते हैं। अब देख सकते हैं कि जो वार्मिंग हो रही है वर्ल्ड में उसके इंडिकेटर क्या है, तो आप देख पा रहे यहाँ पर इमेज में देखिए तो यहाँ पर आपको ग्लेशियर को दिखाए गए हैं, टेम्परेचर ओवर लैंड को दिखाया गया है कि किस तरह से जो टेम्परेचर है लैंड का वो इंक्रीज हो रहा है। यहाँ पर आप देखिए तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि ह्यूमिडिटी इंक्रीज हो रही है, टेम्परेचर ओवर ओशन वो भी इंक्रीज होता जा रहा है। यहाँ पर जो स्नो कवर है यानी जो बर्फ से ढकी क्षेत्र रहता है वो धीरे धीरे कम होता जा रहा है। दूसरा है तो यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर दिखाया गया है कि जो ट्री लाइन्स है वो शिफ्ट हो रही किसकी तरफ, पोलवार्ड और अपवर्ड की तरफ। तो आप यहाँ पर देखिए ट्री लाइन्स को। दूसरा है कि स्प्रिंग कमिंग अर्लियर यानी जो ऋतु होती है वो जल्दी आने लग जाती है। दूसरा है जो सी लेवल है वो धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है, आइस जो सी आइस है वो धीरे धीरे कम होती जा रही है, आइस शीट से वो भी धीरे धीरे कम होती जा रही है, ओशन हीट कंटेंट वो धीरे धीरे बढ़ती जा रही है, species migration poleward and upward. तो देखिए कि आप जो स्पेसिस है वो किस तरह शिफ्ट हो रही है या जिनका माइग्रेशन है वो पोलवार्ड और अपवर्ड की तरफ होती जा रही है। उसके अलावा आप देखिए टेम्परेचर ओवर ओशन तो बढ़ता जा रहा है, एयर टेम्परेचर नियर सरफेस तो वो भी धीरे धीरे इंक्रीज होता जा रहा है, यानी जिसका ट्रोपोस्फेयर की बात की जाए तो ये कुछ इंडिकेटर हो गए। अब इसी को आप इमेज से समझिए एक फाइल से, तो यहाँ पर ग्लेशियर धीरे धीरे कम होते जा रहे हैं, स्नो कवर कम हो रहा है, टेम्परेचर ओवरलैंड वो धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है, ट्री लाइन्स शिफ्ट हो रही किस तरफ, पोलवार्ड और अपवर्ड की तरफ। यहाँ पर देखिए spring coming earlier, species migration poleward and upward, humidity है वो इंक्रीज होती जा रही है। आप देखिए एयर टेम्परेचर नियर सरफेस जिसे ट्रोपोस्फेयर की बात करें तो वो इंक्रीज होता जा रहा है। सी लेवल को देखिए तो वो इंक्रीज हो रहा है, सी लेवल है, सी आइस है वो धीरे धीरे कम होती जा रही है, ओशन हीट कंटेंट है वो धीरे धीरे इंक्रीज होता जा रहा है, टेम्परेचर ओवर ओशन तो वो भी इंक्रीज होता जा रहा है। तो ये कुछ इंडिकेटर्स हो गए किसके, वार्मिंग ऑफ अ वर्ल्ड के। तो इस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पर दिखाया गया कि किस तरह से जो आइस शीट है वो कम होती जा रही है। तो ये कुछ इंडिकेटर्स हो गए। अब बढ़ते हैं अगली खबर, आ, अगले इमेज पे। तो आप देखिए कि यहाँ पर दो दृश्य दिखाए, 1750 का और 21वीं सेंचुरी का। तो यहाँ पर दिखाया वेल मेजर्ड बाय थर्मोस्फीयर। तो यहाँ पर ग्लोबल टेम्परेचर राइज सिंस 1750 से, तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर दोनों दृश्य को दिखाया गया है। तो आप देखिए समझिए इन दोनों को अच्छे से। तो यहाँ पर जीरो एट डिग्री सेल्सियस से दिखाए गए हैं। अब आप देखिए जो ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है उसका असर क्या पड़ रहा है। तो आप देखिए एक ये आइस शीट है और आइस शीट पे एक जो बालू है वो खड़ा है, यानी जिसे आइस बियर्स हम बोलते हैं। तो आप देखिए कि किस तरह से अगर टेम्परेचर बढ़ता जाएगा तो उसका क्या असर होता जाएगा, तो उसी प्रभाव को यहाँ पर दिखाया गया है। अब आप देखिए कि ग्लोबल एवरेज सरफेस टेम्परेचर तो यहाँ पर 1880 से दिखाया गया है 2020 के बीच में। तो आप देखिए कि जो डिफरेंस फ्रॉम 1901 से 2000 के बीच में एवरेज दिखाया गया डिग्री सेल्सियस में। तो यहाँ पर टेम्परेचर दिखाए गए हैं कि zero minus zero point two degree Celsius minus में चल रहा है ये ऊपर point two, point four, point six, point eight, one degree Celsius. तो आप देखिए कि ये यहाँ पर ईयर दिखाया गया कि अब 1850 से 1940 के बीच में जो टेम्परेचर था ग्लोबल एवरेज सरफेस टेम्परेचर वो नकारात्मक था, लेकिन धीरे धीरे जैसे ही 1940, 1960, उन्नीस सौ इक्यानवे, तो आप देखिए कि किस तरह से धीरे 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 रैपिडली इंक्रीज होने लगा है जो टेम्परेचर है। अब उसी एक अन्य में से समझिए तो यहाँ पर दिखाया global temperature and carbon dioxide, तो इन दोनों को दिखाया गया है। आप देखिए इधर ग्लोबल टेम्परेचर हो गया है फ़ारेनहाइट में दिखाया गया और इधर कार्बन डाइऑक्साइड का कंसंट्रेशन दिखाया जिसे हम ग्रीन हाउस गैसेस बोलते हैं। तो आप देखिए कि यहाँ पर 1880, 1900, 1920, 1940, 1960, 1980, 2000, तो ये ईयर्स दिखाए गए हैं। तो आप देखिए कि शुरुआत में कार्बन डाइऑक्साइड का कंसंट्रेशन कितना कम था, लेकिन जैसे जैसे कार्बन डाइऑक्साइड का कंसंट्रेशन बढ़ता जा रहा है और उसी को आप टेम्परेचर से जो जोड़िए ग्लोबल टेम्परेचर से, जब ग्रीन हाउस यानी जिसके कार्बन डाइऑक्साइड जिसे हम बोल रहे हैं, जब उसका कंसंट्रेशन कम था तो ग्लोबल टेम्परेचर भी कम था, और जैसे ही जीएससी का जो कंसंट्रेशन है वो बढ़ता जा रहा है तो ग्लोबल टेम्परेचर भी बढ़ता जा रहा है। तो आप दोनों मैपों को लिंक करने का प्रयास कीजिए। अब इसी को एक अन्य में से देखिए तो नीचे ईयर से दे रखे, ये ऊपर की इस साइड में टेम्परेचर दे रखा, लेफ्ट साइड में, राइट साइड में देखिए आप, तो आपको इधर जो carbon dioxide in parts per million में दिखाए गए हैं। तो आप देखिए कि जिस तरह से जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसका कंसंट्रेशन बढ़ता जा रहा है और ग्लोबल टेम्परेचर भी धीरे धीरे इंक्रीज होता जा रहा है। जिस तरह से जीएससी इंक्रीज होगी तो ग्लोबल टेम्परेचर भी इंक्रीज होगा, जैसा अभी हमने शुरुआत में देखी थी। तो हम देखते हैं जो आईपीसीसी की हमने बात की थी तो वो क्या है, यानी आईपीसीसी की बात करें तो इसका मतलब क्या हो गया, तो intergovernmental panel on climate change. तो अब इसको देख लेते हैं हम। तो ये जलवायु परिवर्तन से संबंधित विज्ञान का आकलन करने वाली अंतर्राष्ट्रीय संस्था है। आईपीसीसी की स्थापना संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी यूएनईपी और विश्व मौसम विज्ञान संगठन जिसे वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन या डब्ल्यूएमओ द्वारा वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी में की गई थी। यह जलवायु परिवर्तन पर नियमित वैज्ञानिक आकलन, इसके निहितार्थ और भविष्य के संभावित जोखिमों के साथ साथ अनुकूलन तथा शमन के विकल्प भी उपलब्ध कराता है। तो कौन ये इसकी जिसकी हम आईपीसीसी की बात कर रहे हैं। आईपीसीसी आकलन जलवायु संबंधी नीतियों को विकसित करने हेतु सभी स्तरों पर सरकारों के लिए एक वैज्ञानिक आधार प्रदान करते हैं और वे संयुक्त राष्ट्र जलवायु सम्मेलन, जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र framework, United Nation framework convention on climate change पर इस पर बातचीत करते हैं। तो ये किसके बारे में बात होगी, तो आईपीसीसी की बात बात होगी। अब इसी को देखिए तो ये क्या है कि intergovernmental panel on climate change is an intergovernmental body of the United Nation. अब रिस्पॉन्सिबल किसके लिए, advancing knowledge on human induced climate change. इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो जिनेवा में, स्विट्जरलैंड के अंदर। फाउंडर कौन थे, तो बर्ट बोलिन इसके फाउंडर थे। फाउंडेड कब की गई थी, तो उन्नीस सौ अट्ठासी में। अब इसके पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन कौन है, तो डब्ल्यू एम ओ यानी वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन और यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम। तो ये इसके पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन हो गई है, यहाँ पर दिखाया गया है डब्ल्यू एम ओ और यू एन ई पी को दिखाया गया है।
अब हम देखते हैं एनडीसी की जहाँ बात की थी हमने, जो नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन, तो पहले देख लेते हैं the Paris agreement and NDC. तो राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान पेरिस समझौते और इसके दीर्घकालिक लक्ष्यों की उपलब्धि के केंद्र में है। एनडीसी राष्ट्रीय उत्सर्जन को कम करने और जलवायु परिवर्तन के प्रभावों के अनुकूल होने के लिए प्रत्येक देश द्वारा किए गए प्रयासों को मूर्त रूप देता है। वहीं पेरिस समझौता अनुच्छेद चार पैराग्राफ दो प्रत्येक पार्टी को लगातार राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान तैयार करने, समाप्त करने और बनाए रखने की आवश्यकता होती है, जिसे वह प्राप्त करने का इरादा रखता है। पार्टियां ऐसे योगदानों के उद्देश्यों को प्राप्त करने के उद्देश्य से घरेलू शमन उपायों का भी पीछा करती है। यानी सीधी सी बात है कि नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन क्या है कि जैसे कोई देश है तो वो अपने स्तर पर क्या योगदान दे सकता है, जलवायु परिवर्तन हो रहा है उसको कम करने के लिए, तो वो अपने स्तर अपने स्तर पर नीतियाँ बनाता है कि हाँ, अब जैसे हम भारत की बात करेंगे तो भारत अपने स्तर पर नीतियाँ बनाएगा, तो भारत की कुछ अपने कमिटमेंट रहेगी कि हाँ हम ये चीज़ें कर सकते हैं हमारे लेवल पर, जिससे हमारी विकास दर भी बरकरार रहे और जो हमने क्लाइमेट चेंज के प्रति जो प्रतिबद्धता जताई उसको भी हम पूरा कर सकें। तो यहीं पर हम बात करते हैं जब एनडीसी की, तो उसमें आता है कि अभी हाल ही में भारत ने जो अपना अपडेट किया था एनडीसी 2022 में, तो उसको भी देखते हैं, और पुराना जो एनडीसी था उस 2015 वाला, तो उन दोनों की कंपेरिजन भी कर लेते हैं कि दोनों में क्या सुधार किया है। तो टारगेट फॉर 2030, तो यहाँ पर दिखाया हुआ है जो एग्जिस्टिंग जो फर्स्ट एनडीसी था 2015 का वो, और जो न्यू एनडीसी है 2020 का वो दिखाया गया और प्रोग्रेस को दिखाया गया है यहाँ पर। तो यहाँ पर लिखाया गया कि इमिशन इंटेंसिटी रिडक्शन, तो यहाँ पर दिखाया गया जो 2015 का था तो उसमें क्या था, तो 33 से 35 परसेंटेज फ्रॉम 2005 के लेवल से। अब जो अपडेट किया गया है 2022 में एनडीसी, तो उसमें क्या बढ़ा दिया गया है, तो उसमें 10 परसेंट को इंक्रीज कर दिया गया है 2005 से, यानी 45 परसेंट फ्रॉम 2005 के लेवल से। अब यहाँ पर प्रोग्रेस को दिखाया तो प्रोग्रेस क्या हुई, तो 24 percent reduction achieve in 2016 itself, estimate to have reached 30 percent, यानी 2016 में हमने 24 प्रतिशत का जो रिडक्शन वो अचीव कर लिया था, और अब हम 2000 जो 30 परसेंटेज है उस तक पहुंचने वाले छः प्रतिशत अभी बचा हुआ है। और दूसरा है कि हमने कितना जो एमिशन इंटेंसिटी रिडक्शन कितना बढ़ा दिया, तो 10 प्रतिशत की इंक्रीज कर दिए पुराने एनडीसी से। Share of non fossil fuel in installed electricity capacity, तो यहाँ पर दिखाया गई जो नॉन फॉसिल फ्यूल है और जो हमारी इलेक्ट्रिसिटी कैपेसिटी में उनका योगदान था तो वो कितना था पहले, तो पहले 2015 में रखा गया था कि 40 परसेंट हमारा योगदान रहेगा जो हमारी बिजली है उसमें, जो नॉन फॉसिल फ्यूल है जैसे सोलर ऊर्जा है, विंड एनर्जी है, उनका योगदान तो अब बढ़ा दिया गया, उसको कितना कर दिया गया, तो 50 परसेंट कर दिया गया। अब इसकी प्रोग्रेस की बात की जाए तो forty one five forty one दशमलव पाँच percent achieve by the end of the June this year. तो कहना चाह रहा है कि हमने जो 40 परसेंट का टारगेट रखा था उसको अचीव कर चुके हैं हम, और हम कहाँ तक पहुँच गए, तो इकतालीस दशमलव पाँच प्रतिशत पर पहुँच गए। अब हमारे पास नौ दशमलव पाँच प्रतिशत और बचा है जो पचास परसेंट का हमने टारगेट रखा है दो हज़ार बाईस का एनडीसी में, तो उसे अचीव करने में। अब कार्बन सिंक की बात की जाए तो क्रिएशन ऑफ टू दशमलव five to three billion tons of additional sink through afforestation. तो जो एनडीसी 2015 था तो उसमें जो कार्बन सिंक की बात की गई थी तो उसके लिए क्या कहा गया था कि हम 2.5 से जो तीन बिलियन टन्स जो कार्बन है उसको सिंक करेंगे। अब किसके थ्रू सिंक करेंगे? तो जो वन है, वो जंगल है, वो ज़्यादा से ज़्यादा यानी वृक्षारोपण करके उसको अचीव करेंगे। तो वो 2022 वाला जो एनडीसी उसमें भी सेम ही रखा गया। अब इसकी प्रोग्रेस नॉट क्लियर, तो इसकी प्रोग्रेस के कोई आंकड़े हमारे पास उपलब्ध नहीं है। तो इस तरह से हमें एनडीसी को देखना था। अब हमने जो यूनिसेफ की बात की तो उसको देख लेते, तो इसका फुल फॉर्म क्या आ गया? तो United Nation International Children Emergency Fund, या जिसे हम यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन फंड भी कह सकते हैं। United Nation Children Fund is an agency of the United Nation responsible for the providing humanitarian and development aid to children worldwide. तो ये सीधी सी बात बोल रहा है कि जो बच्चे हैं उनको जो मानवता या कुछ विकास से संबंधित जो सहायता है वो मुहैया कराने का काम करती कौन? यूनिसेफ। एजेंसी एक सौ बानवे देशों और क्षेत्रों में उपस्थिति के साथ दुनिया के सबसे व्यापक और पहचाने योग्य सामाजिक कल्याण संगठनों में संगठनों में से एक है। यूनिसेफ की गतिविधियों में टीकाकरण और रोग की रोकथाम प्रदान करना, एचआईवी वाले बच्चों और माताओं के लिए उपचार प्रदान करना, बचपन और मातृ पोषण को बढ़ावा देना, स्वच्छता में सुधार करना, शिक्षा को बढ़ावा देना, आपदाओं के जवाब में आपातकालीन राहत प्रदान करना शामिल है इसके कार्यों में। यहाँ पर यूनिसेफ का एब्रीविएशन दिखाया गया यूनिसेफ। टाइप कौन सा है तो फंड है। लीगल स्टेटस दिखाया गया कि उन्नीस सौ छियालीस में ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को एक्टिव हुआ था। हेडक्वार्टर कहाँ है तो न्यूयॉर्क में। इसके पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन कौन है तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली है। तो ये इससे कुछ महत्वपूर्ण संबंधित खबर थी। अब हम देखते हैं United Nation climate change COP twenty seven को, तो कहाँ पर आयोजित होने वाला है ये? सात से आठ, सात से अट्ठारह नवंबर के दो हज़ार बाईस। तो कहाँ पे होगा? शर्म अल शेख में। तो आप इसकी लोकेशन को देखिए जहाँ पर कॉप ट्वेंटी सेवन आयोजित होने वाला है, तो दिखाए शर्म एल शेख। तो ये किसका मैप हो गया? तो ये मिस्र का मैप हो गया, जिसे हम इजिप्ट भी कहते हैं, तो वेस्टर्न डेजर्ट। और ये नील नदी हो गई, ये आसवान डैम अवस्थित है यहाँ पर। उसके अलावा देखिए मेडिटेरियन सी में जाकर गिरती है, कायरा इसकी राजधानी हो जाती है। उसके अलावा देखिए पोर्ट है, ये स्वेज पोर्ट हो गया है। और ये सिनाई पेनिनसुला और सिनाई पेनिनसुला पर ही अवस्थित है शर्म एल शेख। इसकी सीमा किससे लग रही? इधर गल्फ ऑफ एडन हो गया और गल्फ ऑफ स्वेज हो गई, और ये रेड सी हो गई जिससे इसकी सीमा लग रही है, और ये ऊपर भूमध्य सागर हो गया। तो आप देखिए इसकी लोकेशन को। अब इजिप्ट यानी जिसे हम मिस्र बोल रहे हैं तो उसकी लोकेशन को देखिए, तो ये अफ्रीका का मैप हो गया। अब इसकी सीमा को देखिए तो इधर लीबिया से लग रही है, इधर सूडान से इसकी सीमा लगती है। अब इसको जूम कीजिए तो इधर रेड सी हो गया है। इधर देखिए इधर रेड सी की हमने बात की तो इधर उत्तर में किससे लग रही है तो मेडिटेरियन सी से लग रही है। इसके पश्चिम में किससे लग रही है? लीबिया से। दक्षिण में किससे लग रही है? सूडान से। पूर्व में किससे लग रही है तो रेड सी। इधर सिनाई पेनिनसुला आ गया। अब इसकी सीमा किससे लग रही है तो इधर इसराइल से इसकी सीमा लगती है, लेकिन जॉर्डन से, सऊदी अरब से इसकी सीमा नहीं लगती, क्योंकि अब हम इसके अंत में गूगल मैप में भी देखेंगे इसकी लोकेशन को। इधर आप देख सकते हैं ये इसराइल हो गया, लेबनान हो गया, यहाँ पर फिलिस्तीन हो गया है।
ये सीरिया, इराक, जॉर्डन, ईरान, तुर्की हो गया है। अब इसी के मैप को हम अच्छे से देखते हैं तो ये हो गया सूडान, ये लीबिया हो गया जिससे इसकी सीमा लग रही है, इधर इजराइल से इसकी सीमा लग रही है, जॉर्डन और सऊदी अरब से इसकी सीमा नहीं लगती क्योंकि बीच में गल्फ ऑफ अकाबा आ जाती है। अब ये देखिए ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, इससे होकर गुजर रही है, इसके उत्तर में मेडिटेरियन सी हो गया है। अब ये देखिए लेक नासिर किस पे अवस्थित है, तो ये नील नदी पर अवस्थित है जब, और इसी पर आसवान डैम अवस्थित है। ये आगे बढ़ती है धीरे धीरे, अभी आगे बढ़ती है तो ये इसी के किनारे कायरा अवस्थित है। अब कायरा और इसी के पीछे गीजा अवस्थित है। अब यहाँ पर देखिए तो ये नील डेल्टा बनाती है और ये अलेक्जेंड्रिया पोर्ट हो गया, इसका महत्वपूर्ण पोर्ट है। ये भूमध्य सागर में जाकर गिर जाती है। अब नील नदी के पूर्व में देखिए तो क्या अवस्थित है, तो इधर गल्फ ऑफ स्वेज है और रेड सी अवस्थित है। इसके पश्चिम में क्या अवस्थित है, तो इधर आप देख पाएंगे वेस्टर्न डेजर्ट अवस्थित है। इसके अलावा इसके जो सिनाई पेनिनसुला है उसको देखिए, उसकी सीमा किससे लग रही है, तो आप देख पा रहे इधर मेडिटेरियन सी से लगती है, इधर रेड सी से उसकी सीमा लग रही है, इधर इसराइल से उसकी सीमा लगती है। तो आप देखिए इसको, ये पोर्ट सहित हो गया, ये स्वेज पोर्ट हो गया है, ये सिनाई पेनिनसुला, और यहीं पर शर्म अल जो कॉप ट्वेंटी सेवन की बैठक होने वाली वो यहीं पर अवस्थित है। उसके अलावा आप वैली ऑफ द किंग्स को देखिए, आसवान डैम को हमने भी देखा है। उसके अलावा आप और भी चीज़ों को देखिए, समझने का प्रयास कीजिए इस जगह मैप में। तो अब बढ़ते हैं हम अगली खबर पर। बीटी कपास के दो दशक बाद जीएम सरसों की खेती का रास्ता साफ। तो जी एस थ्री से जोड़कर देख सकते हैं, जिसमें हम क्रॉप, एग्रीकल्चर, इकोनॉमी और बायोटेक्नोलॉजी से जोड़कर भी देख सकते हैं। तो देश में बीटी को कपास के दो दशक बाद पहली खाद्य फसल जीएम, जिसे जेनेटिकली मॉडिफाइड सरसों की व्यावसायिक खेती को विशेषज्ञ समिति ने मंजूरी दे दी है। इससे बहुप्रतीक्षित आधुनिक तकनीक आधारित जीएम सरसों की खेती का रास्ता साफ हो जाएगा। समिति के इस फैसले से खाद्य तेलों के मामले में आत्मनिर्भर होने में मदद मिलेगी। कृषि और बायोटेक्नोलॉजी क्षेत्र में इसे क्रांतिकारी फैसले के रूप में भी देखा जा रहा है। जी ई ए सी या जिसे हम बोलते हैं जेनेटिकल इंजीनियर अप्रेजल कमेटी, यह पहली बार देश में किसी खाद्य जीएम फसल की खेती को अनुमति दी है, जबकि वर्ष 2002 में ही अखाद्य फसल बीटी बीटी कॉटन की खेती को अनुमति दी गई थी। देश में विकसित जीएम सरसों की प्रजाति धारा मस्टर्ड हाइब्रिड 11 या जिसे हम डी एम एच इलेवन को यह मंजूरी मिली है। अब इसके मायने क्या है, ये तो हमने देख लिया कि हम मंजूरी मिलकर, अब इसके मायने को देखिए तो पैंसठ प्रतिशत खाद्य तेलों का होता आयात, तो सीमित होती प्राकृतिक संसाधनों से अपनी जरूरत को पूरा करने के सभी तरह के प्रयास किए जा रहे हैं। और इसी क्रम में खाद्य तेलों की खपत, घरेलू खपत का पैंसठ प्रतिशत हिस्सा आयात से पूरा किया जाता है। खाद्य तेलों की आयात निर्भरता घटाने के साल दर साल उपाय किए गए, लेकिन परंपरागत तिलहनी खेती का बहुत प्रभाव नहीं पड़ा। देश में खाद्य तेलों की मांग में निरंतर वृद्धि हो रही है, जिसे पूरा करने के लिए आयात निर्भरता बढ़ती जा रही है। दुनिया के दूसरे देशों के मुकाबले घरेलू तिलहनों की उत्पादकता या जिसे हम प्रोडक्टिविटी बहुत कम है, मांग व आपूर्ति के अंतर को पाटने के लिए जीएम सरसों पर दांव लगाया गया, यानी जिसे हम डिमांड एंड सप्लाई की जो अंतर है, यानी सप्लाई कम हो रही लेकिन डिमांड बढ़ती जा रही है, उसे पाटने के लिए जीएम सरसों एक अच्छा विकल्प है। लेकिन पर्यावरण और अन्य स्वास्थ्य संबंधी आरोपी की वजह से इसकी खेती की अनुमति नहीं मिल पा रही थी, लेकिन अब इसे अनुमति दे दी गई है। तो अब आप देख पा रहे होंगे कि इसके मायने क्या है, यानी सरसों है तो सरसों से क्या बना जाएगा, तो तेल बना जाएगा, उस तेल का इस्तेमाल कहाँ किया जाएगा, तो खाद्य जो पदार्थ उनको बनाने के लिए किया जाएगा। अब यहाँ पर उसी की स्थिति बता दी गई है कि भारत के लिए क्यों मायने हैं। अब इससे संबंधित कुछ और बातों को देखते हैं हम। तो जैसे हम जीएम की बात करें तो जीएम क्या है, तो एक जीएम या जिसे हम ट्रांजिस्ट ट्रांसजेनिक फसल, ऐसी फसल है जिसमें आधुनिक जैव प्रौद्योगिकी या जिसे हम बायोटेक्नोलॉजी के उपयोग के माध्यम से प्राप्त आनुवंशिक सामग्री या जिसे हम इच्छित जो सामग्री का एक नया संयोजन होता है। उदाहरण के लिए किसी जीएम फसल में एक ऐसे जीन हो सकता है जिसे परंपरागत के माध्यम से प्राप्त करने के बजाय पौधे में कृत्रिम रूप से डाला गया, तो उसी को हम बोलते हैं जीएम या जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स। पारंपरिक पौधों के प्रजनन में एक ही जीनस की प्रजातियों का संकरण करना शामिल है ताकि संतान को माता पिता दोनों के वांछित लक्षण प्रदान किए जा सके। जीनस वस्तुओं का एक वर्ग है, जैसे जानवरों या पौधों का एक समूह जिसमें समान लक्षण, गुण या विशेषता होती है। वांछित परिणाम या जिसे हम इच्छित परिणाम प्राप्त करने में क्रॉस ब्रीडिंग में लंबा समय लग सकता है और प्राय किसी भी संबंधित प्रजाति में रुचि की विशेषताएं मौजूद नहीं होती और इसी के लिए जीएम का इस्तेमाल किया जाता है। अब बीटी कॉटन की बात करें या बीटी कपास, तो एकमात्र जीएम फसल है जिसकी भारत में अनुमति, लेकिन अब जो सरसों है जीएम सरसों, उसको भी अनुमति दी गई है, जिसे क्या बोल रहे हैं हम, D M H eleven mustard. इसमें अब जो बीटी कॉटन है तो इसमें जीवाणु, कौन से जीवाणु, यानी जो बीटी की बात करें तो इसका फुल फॉर्म क्या हो गया, तो बेसिलस थुरिनजिनेसिस या जिसे हम बोलते हैं बीटी के विदेशी जीन होते हैं जो फसल को सामान्य कीट पिंक बॉलवर्म या जिसे हम पिंक बॉलवर्म के लिए एक प्रोटीन विषाक्त विकसित करने की अनुमति देता है ताकि कीटों से इसको सुरक्षित रखा जा सके और इसका उत्पादन है वो बढ़ाया जा सके। अब इसमें कौन से जीवाणु इस्तेमाल किए जा रहे हैं तो ये महत्वपूर्ण होता है क्योंकि इसके फुल फॉर्म पूछ लिए जाते हैं प्रीलिम्स में कि बीटी कॉटन में बीटी का फुल फॉर्म क्या है, तो बेसिलस थुरिनजेनेसिस, तो इसका फुल फॉर्म हो गया है। बीटी बैंगन भी इस तरह का ही एक उदाहरण है। डी एम एच इलेवन सरसों में आनुवंशिक संशोधन एक ऐसी फसल में पर परागण की अनुमति देता है जो प्रकृति में स्वपरागण करती है। अब देख ले कि भारत में जीएम फसलों के लिए अनुमोदन की प्रक्रिया क्या है, तो भारत में जेनेटिक इंजीनियरिंग मूल्यांकन समिति जिसे हम जी ई ए सी शीर्ष निकाय हैं जो जीएम फसलों के वाणिज्यिक उत्पादन के लिए अनुमति प्रदान करता है। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के तहत अस्वीकृत जीएम संस्करण का उपयोग करने पर उसे अधिकतम पाँच साल की सजा या एक लाख रुपए का जुर्माना हो सकता है अगर कोई इसका उल्लंघन करता है तो। भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण F S S A I Bharat में आयातित फसलों को विनियमित या रेगुलेट करने के लिए एक अधिकृत निकाय है। तो ये बेटी कॉटन का इमेज दिखाया गया है, तो आप देखिए कितना अच्छा इमेज है और इसकी कितनी अच्छी गुणवत्ता भी दिख रही होगी आपको। बीटी कॉटन वही दिखाई गई एक जेनेटिकली मॉडिफाइड कॉटन क्रॉप है और इसमें जो बीटी की बात करें तो उसका फुल फॉर्म क्या हो गया, तो बेसिलस थोरनजिनेसिस। तो इसका बीटी कॉटन का फुल फॉर्म हो गया, जिसको इंसेक्ट ये उनसे प्रोटेक्शन करने के लिए इसमें कुछ मॉडिफाइड किए गए हैं ताकि ये अच्छी उत्पादकता प्रदान कर सके। अब जिस सरसों की हम बात कर रहे थे डी एम एच एस की इलेवन की, तो वो ये वाला इमेज देखिए आप इसको। अब इन सबको आपको अगर इंग्लिश में पढ़ना है, अंग्रेजी में, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर what is a G M crop क्या होती है, when did India get its first G M crop, तो आप देख सकते हैं are are there other G M crop in India, तो अभी हमने बात की है इसी की। तो इस तरह से हमें इस खबर को देखना था। अब बढ़ते हैं अगली खबर पर। नाविक का विस्तार करेगा भारत, तो जेस्त्र साइंस एंड टेक से जोड़कर देख सकते हैं या स्पेस टेक्नोलॉजी से जोड़कर देख सकते हैं इसको। तो भारत अपनी क्षेत्रीय उपग्रह नौवहन प्रणाली नाविक का विस्तार करने की योजना बना रहा है ताकि इसका उपयोग बढ़ाया जा सके। नेविगेशन विथ इंडियन कॉन्स्टेलेशन या जिसे हम नाविक सेवाएं प्रदान करने के लिए सात उपग्रहों का प्रयोग करता है। इसका क्षेत्र देश की सीमा से 1500 किलोमीटर तक है। इनमें से कई उपग्रहों का सेवाकाल समाप्त हो चुका है। इसरो ने इनमें से पांच को बेहतर एल बैंड से बदलने की योजना बना रहा है। कौन? इसरो, जिससे लोगों को बेहतर सेवाएं मिल सके। नाविक की पहुंच का विस्तार करने के लिए अतिरिक्त 12 उपग्रहों को लॉन्च करने की अनुमति के लिए सरकार से संपर्क किया जा रहा है, ऐसा इसरो के जो अध्यक्ष उनका कहना है। नाविक के लिए बनाए जा रहे नए उपग्रहों में विभिन्न उपयोगों, विशेष रूप से रणनीतिक क्षेत्र के लिए सिग्नल की सुरक्षा के लिए बेहतर सुविधाएं होगी। तब इसके बारे में देख लेते हैं हम नाविक के बारे में और भी चीज़ों को। Indian regional navigation satellite system या जिसे हम I R N S या जिसे हम नाविक भी कह सकते हैं, एक तरह से डिजाइन किया गया है to provide accurate real time positioning and time servicing to user in India. तो सीधी से बात करना चाहिए कि ये एक रियल टाइम पोजिशनिंग या स्थिति और जो टाइम है उसको एक्यूरेट दिखाने के लिए इंडिया में, इसलिए इसका जो निर्माण किया गया है। और ये जो इसकी क्षमता है वो कितनी है, तो भारत से की जो सीमा है उससे 1500 किलोमीटर तक ये रियल टाइम जो पोजिशनिंग है और टाइमिंग की जो सर्विस है वो मुहैया करा सकता है। अब इसमें सात सैटेलाइट की बात की थी तो तीन क्या हो गए, तो जियो सिंक्रोनस अर्थ ऑर्बिट हो गए, और चार चार क्या हो गए, तो जियो सिंक्रोनाइज ऑर्बिट जो चार हो गए, तो ये दिखाए गए हैं। अब इसमें जो ईच जो सैटेलाइट है उनमें three rubidium atomic clocks clocks का है उनका इस्तेमाल किया गया है ताकि जो एक्यूरेट जो लोकेशनल डाटा है वो मुहैया करा जा सके। तो यहाँ पर सैटेलाइट को दिखाया गया, ये चार जो सैटेलाइट दिखाया गया ये किस पोजीशन में है, तो जियो सिंक्रोनाइज ऑर्बिट है। और दूसरा जो तीन है वो किस में है, तो जियो स्टेशनरी अर्थ ऑर्बिट में, तो उनकी लोकेशन को दिखाया गया है। तो आप देखिए जियो स्टेशनरी अर्थ ऑर्बिट हो गई है, और ये कौन सी हो गई है, तो ये जियो सिंक्रोनाइज अर्थ ऑर्बिट हो गई है। अब इसमें किस तरह की सुविधाएं मुहैया कराई जाएगी, तो दो तरह की सुविधाएं मुहैया कराई जाएगी। पहली क्या हो गई है, तो स्टैंडर्ड पोजिशनिंग सर्विस, जो सारे यूजर्स के लिए अलाउ रहेगी, और दूसरी रहेगी रेस्ट्रिक्टेड सर्विसेज या जिसे हम प्रतिबंधित सेवाएं बोल सकते हैं। तो ये किसके लिए रहेगी, तो ये कुछ ऑथेंटिक यूजर्स के लिए ही इस्तेमाल की जा सकती है, जिसमें जैसे मिलिट्री हो गया या सिक्योरिटी एजेंसीज हो गई, वही इस्तेमाल कर सकती हैं। अब इसके एप्लीकेशन कहाँ हो सकते हैं I R N S S के, तो टेरेस्ट्रियल में हो सकते हैं, मेरीटाइम नेविगेशन में हो सकते हैं, डिजास्टर मैनेजमेंट में हो सकते हैं, व्हीकल ट्रैकिंग में हो सकते हैं, फ्लीट मैनेजमेंट में हो सकते हैं, या टाइमिंग में हो सकते हैं, या जियो डेटा जियो डेटेटिक डेटा कैप्चर में हो सकते हैं। और आप इसका हर तरह इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे ट्रेवलर में हो सकता है, वॉइस नेविगेशन फॉर ड्राइवर्स के लिए हो सकता है। और आने वाले समय में तो इसका इस्तेमाल बढ़ेगा ही है, जिस तरह से जो इंटरनेट ऑफ थिंग्स है, ब्लिक जो बिग डाटा एनालिसिस है, जो इंटरनेट का जो इंटरनेट इंडस्ट्रियल जो इंडस्ट्री है, या जिसे हम IT बोल सकते हैं, या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, उसका जिस तरह से विस्तार होता जा रहा है, तो उसके लिए ये ज़रूरी भी है कि हम खुद अपनी जो नेविगेशन सिस्टम है उस पर निर्भर बन सकें। तो इससे संबंधित जो खबर है आप इसे देख सकते हैं। अब बढ़ते हैं अगली खबर पर। भारत और चीन के रिश्तों में सुधार सभी के हित में, एस जयशंकर। तो यहाँ पर हम चीन के मैप को देख लेते हैं। तो ये चाइना का मैप हो गया, तो हम यहाँ पर मेन फोकस किसी है फिजिकल मैप पे करेंगे चाइना के। तो आप देख पा रहे होंगे कि इसके पश्चिम में क्या हो गया, तो आप देख रहे होंगे इधर तियान शान हो गया, इसके उत्तर में ये अटला अल्टाई शान हो गए। इसके अलावा देखिए ये तियान शान और कुनलुन माउंटेन के बीच में तारिम बेसिन अवस्थित है। ये हिमालय हो गया, और हिमालय और कुनलुन माउंटेन के बीच में क्या अवस्थित है, तो तिब्बत का पठार अवस्थित है। अब कुनलुन माउंटेन्स के दक्षिण में हो गया क्या, तिब्बत का पठार। अब कुनलुन माउंटेन से इसके पूर्व में क्या हो गया, तो अल्टुन शान हो गई। अब आप देखिए अल्टुन शान है, तो अल्टुन शान के पूर्व में क्या हो गया, या जिसे हम बोलते सकते हैं उत्तर पूर्व में क्या हो गया, तो मंचूरियन का पठार हो गया है। इसके पूर्व में और देखिए तो ये येलो रिवर्स होगी, तो कहाँ जाकर गिर रही है, तो ये बोहाई सी में जाकर गिर रही है, जिसे हम येलो सी का ही पार्ट बोल सकते हैं। येलो रिवर्स इसके दक्षिण में क्या हो गई, तो यांगसी रिवर हो गई, जो कहाँ जाकर गिर रही है, तो ईस्ट चाइना सी में जाकर गिर रही है। अब इसी के दक्षिण में आप देखिए तो इसमें आपको दिख रहा होगा कि ये येलो रिवर, ये यांगसी रिवर, तो यहीं पर ज़्यादातर इसकी जो पॉपुलेशन चाइना की वो अवस्थित है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो रहने के लिए, जो जीवित रहने के लिए जो अनुकूल कंडीशन है वो मतलब मुहैया कराई जा मतलब प्राप्त होती है। जैसे पीने के लिए पानी है, खेती करने के लिए जो मैदान है वो अवस्थित है, समतल मैदान अवस्थित है। तो आप देखिए कि यहाँ पर कुछ इसके महत्वपूर्ण शहर भी अवस्थित है, जिसमें वुहान है, चर्चित रहा ही था। इसके अलावा आप शंघाई को देखिए, हांगकांग को देखिए, मकाओ को देखिए, उसके अलावा आप और भी शहरों को देखिए, इसकी राजधानी बीजिंग को देखिए तो कहाँ पर अवस्थित है, तो मंचूरिया का पठार है, यहाँ पर अवस्थित है। इसके अलावा आप देखिए मंगोलिया और चीन के बीच में गोबी का डेजर्ट अवस्थित है। उसके अलावा आप और भी चीज़ों को देखिए। इसके अलावा इसके इधर दक्षिण और पूर्व में देखिए तो साउथ चाइना सी आ जाता है, जहाँ पर विवाद बना रहता है। इसके पूर्व में देखिए ता, ताइवान अवस्थित है, इधर नॉर्थ कोरिया, साउथ कोरिया, इधर जापान अवस्थित है, East China Sea, Pacific Ocean से इसकी सीमा लग रही है। इसके अलावा आप और अच्छे से एनालिसिस कीजिए। बढ़ते हैं अगली खबर पर।
फिलीपींस में भूकंप से 36 घायल, अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बंद। तब देखते हैं कि फिलीपींस में भूकंप क्यों आया और फिलीपींस के मैप को भी देखते हैं हम। तो आप फिलीपींस के मैप को देखिए तो ये किन दो सी के बीच में अवस्थित हो जाता है। तो इधर फिलीपींस ही हो गया या जिसका पैसिफिक ओशन का पार्ट हो गया है। इधर देखिए साउथ चाइना सी, तो इन दोनों के बीच में इसकी लोकेशन आ जाती है। इसके दक्षिण में देखिए तो सेलेबस सी अवस्थित है, इधर सुल्लू सी, मोरो गल्फ और पैसिफिक ओशन, और इधर साउथ चाइना सी से इसकी सीमा लग रही है, क्योंकि पूछ सकता है कि किस से मतलब इसकी सीमा लग रही है सुलू सी से संबंधित है या नहीं, तो है। इधर मलेशिया हो गया है। इसके अलावा इसकी कुछ महत्वपूर्ण जो द्वीप है उसको देखिए तो ये पलवान द्वीप हो गया, ये मिन ये मिंडानाओ जो द्वीप है वो हो गया, ये लुजोन जो द्वीप है वो महत्वपूर्ण द्वीप है इसके। मनीला इसकी राजधानी किस द्वीप पर अवस्थित है, तो लुजोन जो द्वीप है उस पर अवस्थित है। इसके उत्तर में क्या हो गया, तो इधर आप देख पा रहे होंगे बटान आइलैंड्स हो गया और लुजोन स्टेट अवस्थित है जो ताइवान और जो फिलीपींस के बीच में अवस्थित है। और किसको अलग करी तो साउथ चाइना सी हो जाता है और इधर पैसिफिक ओशन हो जाता है। इन दोनों को जोड़ने का काम करिए और ताइवान और फिलीपींस को अलग करने का काम करिए लुजोन स्टेट। इसके अलावा आप देखिए यहाँ पर छोटे छोटे द्वीपों में बटा हुआ है कौन, फिलीपींस। अब हम देखते हैं कि जो फिलीपींस उसमें भूकंप क्यों आए हैं, तो आप टेक्टोनिक प्लेट्स को देखिए तो आप देख पाएंगे कि कुछ महत्वपूर्ण प्लेटों को दिखाए गए हैं। तो आप देखिए ये यूरेशियन प्लेट हो गया, ये इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट हो गया, पैसिफिक प्लेट हो गई, North American plate, South American plate, African plate और यूरेशियन प्लेट, यानी वही मैप को वापस दिखाया गया है। अब आप फिलीपींस प्लेट को देखिए, फिलीपींस प्लेट को देख रहे हैं। अब यहाँ पर जो कलर दे रखा है इनकी बाउंड्री का, तो इसको देखिए तो ये कलर जो दिखाया गया है पानी कलर या जिसे हम नीला कलर कह सकते हैं, वो डाइवर्जेंट प्लेट का दिखाया गया है, यानी दो जो बाउंड्री से वो दूर दूर जा रही है। एक कन्वर्जेंट प्लेट का दिखाया गया है, तो ये आप देखिए कन्वर्जेंट प्लेट के जो रंग कैसा है, और एक है ट्रांसफॉर्म, ट्रांसफॉर्म प्लेट बाउंड्री को दिखाया गया है। तो पहले हम देख लेते हैं कि जो डाइवर्जेंट और जो कन्वर्जेंट है वो क्या होता है। तो आप इस इमेज में देखिए तो आपको कन्वर्जेंट बाउंड्री को दिखाया गया है कि किस तरह से जो दो प्लेटें हैं वो आपस में पास में आकर जो टकरा रही है तो उसको बोलते हैं कन्वर्जेंट प्लेट। डाइवर्जेंट प्लेट को देखिए तो दो प्लेटें किस तरह से एक दूसरे से दूर जा रही है तो उसको बोलते हैं डाइवर्जेंट प्लेट। तो आप, आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये फिलीपींस प्लेट हो गई, ये यूरेशियन प्लेट हो गया और यहीं पर फिलीपींस अवस्थित है और इधर पैसिफिक प्लेट हो गई। तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर जो कलर दिखाया गया है वो किस तरह का दिखाया गया है, तो कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्री का दिखाया गया है। तो यहाँ पर फिलीपींस प्लेट है, पैसिफिक प्लेट है और जो यूरेशियन प्लेट है इनके आपस में टक्कर होती है, जिसकी वजह से आप देख पाते होंगे कि यहीं पर जो ज्वाला, जो प्रशांत महासागर का जो ज्वाली रिंग है वो अवस्थित है, जिसे हम रिंग ऑफ फायर बोलते हैं, तो वो अवस्थित है क्योंकि यहाँ पर Eurasian plate, North American plate, ये जुआन डे फुका प्लेट और कोकोस प्लेट है, ये सब अवस्थित है क्योंकि इनमें निरंतर जो टक्कर हो रही है। और दूसरा है कि ये कन्वर्जेंट है, जिस वजह से भूकंप है जो जापान और जो ताइवान है, फिलीपींस है या जो आसियान जो देश है वहाँ पर भूकंप आते हैं, तो वो इसी वजह से आते हैं। और यहीं पर जो मेरियाना ट्रेंच है वो अवस्थित है। तो आप देख पा रहे होंगे कि क्यों यहाँ पर भूकंप आ रहे हैं, तो आप देख पा रहे होंगे। तो देखिए समझने का प्रयास कीजिए, ये इधर इंडो यूरेशियन प्लेट हो गई है, तो आप देख पा रहे होंगे कि ये पैसिफिक प्लेट से कन्वर्जेंट हो रही है। इसके अलावा आप देखिए अटलांटिक में देखिए तो नॉर्थ अमेरिकन प्लेट और ये यूरेशियन प्लेट है, तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर डाइवर्जेंट जो दिखाया गया यानी दोनों प्लेट दूर जा रही है। इधर देखिए आप साउथ अमेरिकन प्लेट और अमेरिकन अफ्रीकन प्लेट, इन दोनों को देखिए तो ये भी एक डाइवर्जेंट प्लेट का एग्जाम्पल हो गई। नाजका प्लेट को देखिए, साउथ अमेरिकन प्लेट को देखिए तो यहाँ पर एंडीज दिखाई देगी आपको। तो एंडीज का निर्माण ही क्यों हुआ, क्योंकि नाजका प्लेट और साउथ अमेरिकन प्लेट है, इन दोनों के बीच में कन्वर्जेंट हो रहा है। यहाँ कैरिबियन प्लेट हो गई। यहाँ रॉकीज को देखिए आप नॉर्थ अमेरिका में, तो आप देख पा रहे होंगे इधर जुआन डी फूका प्लेट हो गई और पैसिफिक प्लेट हो गई। तो नॉर्थ अमेरिकन प्लेट और दोनों जो पैसिफिक प्लेट इन दोनों के बीच में कन्वर्जेंट होने की वजह से यहाँ पर रॉकीज का निर्माण हो रहा है। उसके अलावा आप हिमालय देखिए भारत में, तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे यूरेशियन प्लेट और इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट है वो टकरा रही या कन्वर्जेंट हो रही है, इसकी वजह से आज भी हिमालय की ऊंचाई निरंतर बढ़ती जा रही है। फिलीपींस प्लेट को हमने देख लिया, कोकोस प्लेट को आप देखिए नाजका प्लेट हो गई है। इसके अलावा आप और महत्वपूर्ण प्लेट को देखिए, इसको स्कॉटिया प्लेट हो गई है। तो आप देखिए उनको और अच्छे से समझिए। अब आप देखिए कि किस तरह से जो प्लेटें हैं वो अभी तक मूवमेंट हुई है उनका, तो आपको इस इमेज में दिखाई देगा कि किस तरह से जो महाद्वीप है वो दूर गए हैं, पास आए हैं। तो ये आप देखिए कि ये हो ही क्यों रहा है, तो ये प्लेटों के मूवमेंट या संचरण के कारण हो रहा है कि कहीं पर आपको कन्वर्जेंट दिखाई देगा, कहीं पर डाइवर्जेंट दिखाई देगा। तो इस तरह से आप देखिए और समझने का प्रयास कीजिए इसे अच्छे से। अब बढ़ते हैं अगली खबर पर। जतीन्द्र नाथ दास के बलिदान से हिल गया था अंग्रेजी शासन, तो इसे किससे जोड़ सकते हैं? तो G S one modern history से जोड़कर देख सकते हैं, फ्रीडम स्ट्रगल से जोड़कर देख सकते हैं। तो महान क्रांतिकारी जतीन्द्र नाथ दास का जन्म 1904 में आज ही कोलकाता, या जिसे हम पहले कलकत्ता कहते थे, वहां पर हुआ था। पढ़ाई के दौरान ही असहयोग आंदोलन में कूद पड़े। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के सदस्य बनकर बम बनाने का प्रशिक्षण लिया। जतीन्द्र नाथ द्वारा बनाए गए बम ही उन्नीस सौ उनतीस में केंद्रीय असेंबली में फेंका गया था। उसके बाद 14 जून को लाहौर षड्यंत्र केस में वह गिरफ्तार कर लिए गए। लाहौर के केंद्रीय कारागार में क्रांतिकारी से दुर्व्यवहार के विरोध में अनशन शुरू किया गया और 13 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को अनशन के तिरसठवें दिन उनकी मृत्यु हो गई थी। तो ये इन्होंने इस तरह से अपने जीवन को बलिदान कर लिया भारत की आज़ादी के लिए। तो अब यहाँ पर कुछ बातें की गई है असहयोग आंदोलन और रिपब्लिकन, माफ कीजिए, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के बारे में। तो इसको देख लेते हैं कि ये क्या है। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, जिसे संक्षेप में एच आर ए भी कहा जाता है, भारत की स्वतंत्रता से पहले उत्तर भारत की एक प्रमुख क्रांतिकारी पार्टी थी, जिसका गठन हिंदुस्तान को अंग्रेजों के शासन से मुक्त कराने के उद्देश्य से उत्तर प्रदेश और बंगाल के कुछ क्रांतिकारियों द्वारा 1924 में कानपुर में किया गया था। इसकी स्थापना में लाला हरदयाल की महत्वपूर्ण भूमिका थी। बाद में इसे चंद्रशेखर, माफ कीजिए, काकोरी कांड के पश्चात जब चार क्रांतिकारी को फांसी दी गई और एच आर ए, जिसे हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के 16 प्रमुख क्रांतिकारियों को 4 वर्ष से लेकर उम्र कैद की सजा सुनाई गई।
तो ये संगठन छिन्न भिन्न हो गया और बाद में इसे चंद्रशेखर आज़ाद ने और भगत सिंह के साथ मिलकर पुनर्जीवित किया और एक नया नाम हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन दिया गया। अब असहयोग आंदोलन क्या था? तो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट भी कहते इसे। असहयोग आंदोलन 1920 में 5 सितंबर को शुरू किया गया था। इसका नेतृत्व महात्मा गांधी जी ने किया था। ब्रिटिश उत्पादों यानी ब्रिटिश प्रोडक्ट के उपयोग को समाप्त करने, ब्रिटिश पदों से पदों से इस्तीफा लेने या इस्तीफा देने, सरकारी नियमों और अदालतों आदि पर रोक लगाने पर ध्यान केंद्रित किया गया था। यह आंदोलन अहिंसक था और जलियांवाला के बाद देश के सहयोग को वापस लेने के लिए शुरू किया गया था। जलियांवाला बाग हत्याकांड और रोलेट एक्ट कब आए थे? तो ये 1919 में आए थे। तो महात्मा गांधी ने कहा कि यदि यह आंदोलन सफल रहा तो भारत एक वर्ष के भीतर स्वतंत्रता प्राप्त कर सकता है। यह एक जन आंदोलन के लिए व्यक्तियों का संक्रमण था। असहयोग को पूर्ण स्वराज पाने के लिए भी ध्यान केंद्रित किया गया, जिसे पूर्ण स्वराज भी कहा जा सकता है। तो ये असहयोग आंदोलन के बारे में बात थी। तो अब हम अंत में गूगल मैप में देख लेते हैं जिन चीज़ों का हमने बात की थी। जो हमारा विश्लेषण तो यही समाप्त होता है, लेकिन जो हम गूगल मैप की बात करें उसे हम अगले जो पार्ट से उसमें देख लेंगे। जो हमारा विश्लेषण यही समाप्त करते हैं। धन्यवाद।